रोहित शेट्टी और अजय देवगन जब मिल जाते हैं तो ब्लॉकबस्टर फिल्म तो बनती ही है। गोलमाल अगेन के बाद ये जोड़ी फिर से एक साथ काम करने जा रही है और लेकर आने वाली है एक और नई फिल्म। इसका इशारा खुद रोहित शेट्टी ने किया है। निर्माता निर्देशक रोहित शेट्टी ने अजय देवगन के साथ गोलमाल सीरीज़ और सिंघम सीरीज़ की बैक टू बैक ब्लॉकबस्टर फिल्में दी है और फैंस को एक और नई फिल्म जल्द ही देखने को मिलेगी। रोहित शेट्टी आजकल टेलीविज़न पर बच्चों के लिए लिटिल सिंघम के नाम से एक कार्टून सीरीज़ ला रहे हैं और उसी की तैयारी में व्यस्त है। इसी दौरान उन्होंने कहा है कि वो जल्दी ही अजय देवगन के साथ कोई बड़ी फिल्म बनाने वाले हैं और उनकी फ्रेंचाइजी गोलमाल या फिर सिंघम में से किसी एक में से नई फिल्म आ सकती है। उन्होंने कहा कि इस सिलसिले में उनकी अजय देवगन के साथ बातचीत भी शुरू हो चुकी है। जल्दी ही इस बारे में कोई फैसला कर लिया जाएगा। दरअसल रोहित शेट्टी अभी फाइनल करने में लगे हैं कि वो नई फिल्म के लिए गोलमाल सीरीज़ की फिल्म पर काम करें या फिर सिंघम सीरीज़ की अगली फिल्म बनाएं। एक संभावना किसी बिल्कुल नई स्क्रिप्ट पर काम करने की भी हो रही है। रोहित शेट्टी की फिल्में भारी भरकम बजट वाली होती है और ऐसे में कोई भी फैसला बहुत ही समझबूझ से ही करना होता है। रोहित शेट्टी और अजय देवगन की गोलमाल और सिंघम सीरीज़ की फिल्मों को दर्शकों ने खूब पसंद किया और इस सीरीज़ की सभी फिल्में काफ़ी सफल रही है। इन दोनों में से किसी सीरीज़ की फिल्म बनती है तो उसका कामयाब होना पक्का होता है, लेकिन रोहित नया प्रयोग करेंगे तो वो भी धमाकेदार ही होगा। देखना ये होगा कि रोहित शेट्टी इन्हीं में से किसी को चुनते हैं या फिर कुछ नया करते हैं। जो भी होगा अच्छा ही होगा। तो दोस्तों, आप अजय देवगन की अगली फिल्म कौन सी देखना चाहेंगे? गोलमाल फ्रेंचाइजी की कोई एक फिल्म या फिर सिंघम फ्रेंचाइजी की? आपकी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बॉलीवुड से जुड़ी और ख़बरों के लिए सब्सक्राइब करें बॉलीवुड जंक्शन।